खबर पिहार से है जहां मजहौलियत अनक्षित्र के माधोपूर पंचायत में एक आठ साल के बच्चे की गला दबाकर हत्या का मामला सामने आया है मृतक स्वर्गिय राकेश साहनी का पुत्र है आपको बता दे कि राकेश भी 2012 में सिर्वरिया से माधोपूर मला ही जा रहे थे तब ही बाएक से दुरगटना हुई और पटना मिलाच के दोरान उनोंने दम तोड़ दिया था महीं मृतक की मा अनीता देवी ने भी एक साल पहले फांसी लगा कर आत्महत्या कर ली थी और अभी 60 साल के बच्चे की भी संदिक्त परिस्तितियों में मौत हो गई बताया जा रहा है कि बच्चे के गले पर निशान थे और कान में खून का धब्बा था सुषन मिलते ही मजहौलिया थानाध्यक्ष मौके पर पहुचे और शौक को कबजे में लेकर पोस्ट मॉटरम के लिए बेतिया भेज दिया अब मिलायू लेकर हम उठाके अउकर एक बेप बेटिया कंजे ले जाक चलाओन लगाया वार लगा के आओ तफेनम उठाके दो दिया हम जाइन नहाए तो गोबराव भी दिया तो कलग जहां जो नहाँ हम गएनी नहाए तले देखता हैं लगाया सूतल बत जाकानी बाबुकाय सूतल बड़ा भुण्या हैंगा उठावाता हैं तले ग्हेट जूल गई रहा हम लेके ही आओने चिलाते वहनी तो लोग बिट र अगरावाद में वह जान उपजान लाइक वा मरद तो अगानी साँ खाके आउंगे मास उपकल लगे यह खुर्पी लेके जाएं गर नान की दूबर पुछल खंपनी जा आउंगा बाद में बेटिया को यह बबीर जो तेहूं जो घुर दूद में जोरन लगा दिये आँ आद उधा के दाना सोन के गाए के बान दिये तूं